नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Sahitya Saundarya की वर्णमाला श्रृंखला में। वर्णमाला श्रृंखला के अंतर्गत आज हम पढ़ने जा रहे हैं बारहखड़ी। अब ये बारहखड़ी होती क्या है? बारहखड़ी, बारहखड़ी अर्थात जितने भी व्यंजन हैं उनको सभी मात्राओं के साथ जोड़कर प्रस्तुत करना। इसमें प्रत्येक व्यंजन के साथ जब हम एक एक मात्रा जोड़ते हैं तो बारह व्यंजनों की एक पंक्ति तैयार हो जाती है, जिसे कहते हैं बारहखड़ी। तो आइए देखते हैं कैसे तैयार की जाती है हिंदी में बारहखड़ी। चलिए, तो ये ले ली है मैंने बारहखड़ी के लिए वाइट स्क्रीन। इस पर देखते हैं हम कैसे बनती है बारहखड़ी। क जमा अ बराबर क। अब आप देख रहे होंगे इसमें कोई मात्रा नहीं दिखाई देती क में, किंतु इसमें अ छुपा है, तभी ये जो हलंत है यहाँ से हट गया है। ये बन गया है क जमा अ बराबर क। अब आता है क जमा दूसरा स्वर आ बराबर का, का की मात्रा। फिर होगा क जमा ई बराबर की। अब की की मात्रा जो है लेफ्ट हैंड साइड पर लगती है। जो छोटी मात्राएं हैं वो हमेशा लेफ्ट हैंड साइड पर अर्थात उल्टे हाथ पर लगती है। इसे याद रखने के लिए एक उदाहरण याद रखिए मेरा। जब भी हम अपने छोटे भाई या बहन को सड़क पर लेकर चलते हैं तो उसे अपने उल्टे हाथ की तरफ रखते हैं, है ना, सुरक्षा की दृष्टि से। तो उसी तरह छोटी ई या छोटा उ दोनों ही उल्टे हाथ पर चलेंगे। अब बारी आएगी क जमा ई बराबर की। तो ये हो गए हमारे यहाँ तक के व्यंजन। अब हम आगे देखते हैं कि कैसे ये सब जुड़ेंगे आपस में। चलिए, क जमा ई बराबर की और क जमा ई बराबर की। अब हम आगे बढ़ते हैं, क जमा उ बराबर को। लेफ्ट हैंड साइड की तरफ, उल्टे हाथ की तरफ, क्योंकि ये साउंड छोटा साउंड है, को, ओ की मात्रा को। अब क, क जमा उ बराबर कु।
राइट हैंड की तरफ है मात्रा, इसलिए इसे लॉन्ग साउंड में बोलेंगे कू। इसके बाद बारी आती है क जमा री बराबर क्री। क्री के लिए आपको याद रखना है कि ये जो री का निचला हिस्सा है यही जुड़ गया उसमें जाकर। जब भी आपको क के नीचे इस तरह से री लगा हुआ दिखाई दे तो समझ जाना चाहिए वहाँ पर री स्वर लगा हुआ है। जैसे कृपा या कृपया, इसमें री लगता है। इसके बाद बारी आती है, चलिए दूसरा हम नई शीट ले लेते हैं। क जमा ए बराबर के। इसके बाद बारी आती है क जमा ए बराबर कै। कई बच्चे सोचते हैं ए की मात्रा यहाँ दो लगती है तो यहाँ भी दो लगा देते हैं। ऐसा कोई स्वर नहीं है, ये गलत हो जाएगा। इसलिए स्वर में एक मात्रा और व्यंजन में उसकी दो मात्रा लग जाती है। यहाँ एक भी नहीं थी तो यहाँ एक लग गई, ठीक है, और यहाँ पर एक थी तो यहाँ दो लग गई। चलिए नई शीट लेते हैं। क जमा ए बराबर के और क जमा ए बराबर कै। फिर बारी आएगी क जमा ओ बराबर को। क जमा औ, औरत वाला औ, कौवा वाला बराबर कौ। तो ये हो गया हमारी बारहखड़ी का क। अगली शीट लेते हैं, दो और रह गए हैं इसमें बारह बनने में। क जमा अंग अनुस्वार का बराबर कम। उसके बाद क हलंत वाला जमा अह विसर्ग वाला बराबर कह। तो ये थी हमारी बारहखड़ी। इसी तरह क के साथ मात्राएं सारी लग चुकी है। आप अभ्यास के लिए ख के साथ सारी मात्राएं लगाइए, स्वर के आधार पर जोर जोर से बोलकर। क जमा अ बराबर क। चलिए इसे हम दूसरे पीपीटी से देखते हैं।
तो ये हो गई हमारी क की बारह खड़ी। इसी तरह आपको ख, ग, घ सबके साथ बारह स्वरों को लगाकर, ग्यारह स्वर और अनुस्वार और विसर्ग को लगाकर तुम्हें नए अक्षर बनाने हैं मात्राओं के साथ। तो उम्मीद करती हूँ आज बारह खड़ी आपने सीख ली होगी। यदि आपको इससे संबंधित कोई भी शक या सवाल है, आप कुछ पूछना चाहते हैं, किसी विषय पर वीडियो चाहते हैं, तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, आपकी बात अवश्य सुनी जाएगी। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार।